आज सुबह सुबह दिल दहला देने वाली घटना सुनने में आई। नेपाल की राजधानी काठमांडू से पर्यटन नगरी पोखरा जाते हुए एक विमान हादसा हो गया, जिसमें कुल अड़सठ लोगों की ऑन द स्पॉट मौत हो गई। बताया जा रहा है अलग अलग देशों से आए कुछ लोगों के साथ कुछ भारतीय भी शामिल थे। इसका फुल रिव्यू लेकर आपके पास आया हूँ। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक कर देना। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, पोखरा एक पर्यटक स्थल है, जहाँ दूर दूर से अनेकों सैलानी घूमने आते हैं। यहाँ हिमालय के बीच से निकली नदियों का बहुत ही सुंदर दृश्य देखते ही बनता है। इसकी खूबसूरती को निहारने के लिए दूर दूर से लोग अपना मन बहलाने आते हैं। आज सुबह ही काठमांडू से निकला यति एयरलाइंस का एक विमान बहत्तर लोगों को लेकर उड़ान भरा, जो कि लैंडिंग से पहले ही दुर्घटनाग्रस्त हो गया, जिसमें टोटल अड़सठ यात्रियों की मौत हो गई, जिसमें पांच भारतीय भी शामिल थे, जो कि नेपाल की राजधानी से काठमांडू और पोखरा घूमने जा रहे थे। इसमें शामिल अंजू खतिवड़ा नाम की को पायलट भी थी। सफल लैंडिंग के बाद इनको मुख्य पायलट का लाइसेंस भी मिलने वाला था, लेकिन रास्ते में ही दुर्घटनाग्रस्त हुए विमान में नहीं रही। यह दुर्योग है कि अंजू के पति भी यति एयरलाइंस के ही पायलट थे और वो भी 2006 की विमान दुर्घटना में नहीं रहे। नेपाल के प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल ने गृह मंत्रालय, सुरक्षा कर्मियों और सभी सरकारी एजेंसियों को तत्काल बचाव और राहत अभियान में तेजी लाने का निर्देश दिया। नेपाली अधिकारियों ने एक विशेष आयोग को दुर्घटना के कारणों की जांच करने का काम सौंपा है। 45 दिनों में रिपोर्ट आने की उम्मीद है। विमान में रूस और ऑस्ट्रेलिया के यात्री भी शामिल थे। अड़सठ लोगों की मौत होने बाद भी चार यात्री अभी लापता हैं। यति एयरलाइंस के प्रवक्ता सुदर्शन बर्तौला के अनुसार विमान में पंद्रह विदेशी सवार थे, जिनमें पांच भारतीय, चार रूसी और दो दक्षिण कोरियाई शामिल थे, जिनमें अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस और आयरलैंड के एक एक यात्री थे। बाकी सभी लोग नेपाली थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी नेपाल विमान दुर्घटना के शोक संतप्त परिवारों के लिए दुख व्यक्त किया है। पीएम मोदी ने ट्वीट किया, नेपाल में दुखद हवाई दुर्घटना से बहुत दुख हुआ, जिसमें भारतीय नागरिकों सहित कई लोगों की जान चली गई। दुख की इस घड़ी में मेरे विचार और प्रार्थनाएं शोक संतप्त परिवारों के साथ हैं। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने भी घटना पर दुख जताया और पीड़ितों के प्रति संवेदना व्यक्त की। उन्होंने ट्वीट कर कहा कि नेपाल के पोखरा में विमान दुर्घटना के बारे में सुनकर गहरा दुख हुआ है। साथ ही नेपाल के उप प्रधानमंत्री विष्णु पौडेल ने कहा कि कैबिनेट ने राष्ट्रीय त्रासदी पर शोक व्यक्त करने के लिए सोमवार को सार्वजनिक अवकाश की घोषणा की है। खोज और बचाव अभियान का जायजा लेने के लिए प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल प्रचंड रविवार शाम को पोखरा के लिए रवाना हुए। सहायक पुलिस उप निरीक्षक रुद्र थापा ने काठमांडू पोस्ट से पुष्टि की कि 25 शवों को पोस्टमार्टम के लिए पोखरा के विभिन्न अस्पतालों में ले जाया गया। थापा ने कहा कि पुलिस को दुर्घटना के बारे में सुबह करीब 11 बजे पता चला। सीएएन ने एक प्रेस विज्ञप्ति में कहा कि पोखरा हवाई अड्डे से दो हेलीकॉप्टर तैनात किए गए हैं, जबकि काठमांडू में अतिरिक्त हेलीकॉप्टर तैयार हैं। पोखरा हवाई अड्डे के प्रवक्ता टेकनाथ सितौला ने राष्ट्रीय समाचार समिति को बताया कि दुर्घटना के बाद पोखरा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे आज सभी आने और जाने वाले उड़ान को बंद कर दिया है। मिलते हैं नए वीडियो में एक नए कंटेंट के साथ। जब तक के लिए जय हिंद।